हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं लोक शिक्षण संचालनालय म.प्र. भोपाल द्वारा जारी प्रश्न बैंक का सम्पूर्ण हल। ये प्रश्न बैंक वर्ष 2022-23 के लिए जारी की गई है। इसमें आज हम कक्षा 11वीं की भौतिक विषय की प्रश्न बैंक का संपूर्ण हल यहाँ पे देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एवं शेयर जरूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में 11वीं के सभी विषय के प्रश्न बैंक के जो सॉल्यूशन की playlist है उसकी लिंक दी गई है, वहां से आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं। तो हमने लगभग सभी विषय की प्रश्न बैंक का संपूर्ण हल हमारे यूट्यूब चैनल पर डाल रखा है, लिंक के माध्यम से आप देख पाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इसमें आज हम यहाँ पे अध्याय 4 जिसका नाम है समतल में गति, इसके जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं यानी कि, अ, जो 4 अंक या 5 अंक में पूछे जाते हैं, उन प्रश्नों के आज उत्तर यहाँ पे देखने वाले हैं। तो ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हमारे पास यहाँ पे कुल 10 प्रश्न दिए हैं। इन दसों प्रश्न के हम आंसर यहाँ पे एक एक करके देखेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न हमारे पास यहाँ पे दिया है, इसका आंसर आपको यहाँ से नोट करना है। तो आप इसके फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाइए ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, या आप वीडियो को पॉज करके भी नोट कर सकते हैं। तो ये पहले प्रश्न का आंसर है, यहाँ तक आपने नोट कर लिया होगा। उसके बाद ये चित्र है और फिर उसके नीचे ये कुछ थोड़ा और लिखा हुआ है। तो आपको फटाफट बस स्क्रीनशॉट लेते जाना है यहाँ से। यहाँ तक आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब इससे आगे का ये यहाँ पे, और फिर इससे आगे का ये हिस्सा, और फिर ये यहाँ पे आपका आंसर खत-, समाप्त हो जाता है। अब इसके बाद हमारे पास जो ये दूसरा प्रश्न दिया है इसका आंसर है यहाँ पे। तो आप इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले, फिर इतना हिस्सा और स्क्रीनशॉट, उसके बाद ये यहाँ तक आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा अब, और फिर इसके बाद यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम यहाँ तक। तो ये प्रश्न नंबर 2 भी हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब प्रश्न नंबर 3 यहाँ से शुरू हुआ है, तो इसका स्क्रीनशॉट लेते जाइए आप यहाँ से। फिर ये चित्र है और चित्र के बाद आगे ये व्यंजक हल कर रखा है, तो ये यहाँ तक आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो ये आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है। अब, अब इससे आगे हम बढ़ते हैं। तो यहाँ तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पे प्रश्न नंबर 3 भी कंप्लीट हो चुका है। अब प्रश्न नंबर 4 यहाँ से स्टार्ट हो चुका है और इसमें हम प्रश्न नंबर 4 में ये यहाँ पे फिर, अ, एक डायग्राम है, इसे भी आपको बनाना है और फिर उसके नीचे ये और आंसर है इसका। तो ये यहाँ पे आके क्वेश्चन नंबर 4 भी कंप्लीट हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 5 यहाँ से शुरू है, इसका आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए।
तो यहाँ तक आपने ले लिया होगा। अब इससे आगे का ये, और उसके बाद हम देखते हैं इससे आगे। ये प्रश्न नंबर पाँच भी यहाँ आपका कंप्लीट हो रहा है। अब प्रश्न नंबर छः है स्टार्ट यहाँ से, तो प्रश्न नंबर छः का भी स्क्रीनशॉट लेते जाइए आप फटाफट, यहाँ तक ले लीजिए अब इसका स्क्रीनशॉट, और उसके बाद ये यहाँ तक का आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, और फिर ये यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कंप्लीट हो जाएगा। अब प्रश्न नंबर सात जो है इसमें यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट लीजिए पहले, उसके बाद हम इससे आगे देखते हैं। ये यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए अब, और फिर उसके बाद ये यहाँ पे आपका क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो जाएगा। अब प्रश्न नंबर आठ जो है हमारा यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, प्रश्न नंबर आठ। फिर इस प्रश्न नंबर आठ में ही ये यहाँ पे इतना हिस्सा और स्क्रीनशॉट ले लीजिए चित्र तक। उसके बाद ये जो व्यंजक है ये हल किया हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ तक आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। उसके बाद ये यहाँ तक आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, और फिर ये बचा हुआ हिस्सा। तो इस प्रकार प्रश्न नंबर आठ भी कंप्लीट हुआ। अब प्रश्न नंबर नौ को हम यहाँ से देख रहे हैं। प्रश्न नंबर नौ में आपको यहाँ तक नोट कर लेना है पहले, उसके बाद फिर ये आपको चित्र बना लेना है, और चित्र के बाद ये नीचे सॉल्व किया हुआ है थोड़ा। अब प्रश्न नंबर दस शुरू करते हैं हम। प्रश्न नंबर दस में यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले, उसके बाद फिर ये डायग्राम है, और डायग्राम के बाद आपको ये नीचे का ये स्क्रीनशॉट लेते जाना है। तो यहाँ तक आपने ले लिया होगा। अब ये यहाँ तक ले लीजिए, उसके बाद और ये यहाँ पे है, और ये क्वेश्चन नंबर दस भी कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर ग्यारह जो दिया है यहाँ पे उसका आंसर है ये, और साथ में इसमें डायग्राम भी है ये, और फिर ये इसका बचा हुआ आंसर। फिर लास्ट में हमारा ये प्रश्न नंबर बारह है यहाँ पे। अब प्रश्न नंबर बारह का यहाँ तक आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, उसके बाद ये इतना हिस्सा, और फिर इसके बाद यहाँ से आपका ये जो बचा हुआ हिस्सा है इसका प्रश्न का वो। तो इस प्रकार से ये हमारा जो चैप्टर था ये यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब इससे आगे के प्रश्नों के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।